अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मेहरीन अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल mahreen tanveer। यहाँ पर देखिए ये maash ki daal है जो हमने भिगो दी है। आज हम बना रहे हैं maash ki daal karahi masala। यहाँ पर हमारे पास प्याज है एक बड़ी और ये टमाटर है जिसे हमने चॉप कर लिया है। यहाँ मसालों में हमारे पास हैं दो चमचे कुटी हुई मिर्च, नमक हस्बे ज़ायका, देखें आप, ये एक चमचा हल्दी है हमारे पास। ये है हमारे पास साबुत धनिया जिसे हमने बारीक कूट लिया है और ये काली मिर्चें पिसी हुई। ये हमारे पास कसूरी मेथी है। ये देखें आप, यहाँ पर हम पैन को गरम कर लेंगे अच्छे से। इसमें हम डालेंगे तेल। तेल मैंने एक कप लिया है। प्याज को डालकर आपने प्याज को गुलाबी कर लेना है। यहाँ देखें हम प्याज को गुलाबी सा कर लेंगे। ये हमारी प्याज थोड़ी थोड़ी गुलाबी हो रही है। बिल्कुल भूनना नहीं है, सिर्फ गुलाबी करना है। यहाँ पर आप इसे अच्छे से गुलाबी कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर देखें हम इसमें ऐड करेंगे। जब ये अच्छी तरह से गुलाबी हो जाएगी तो हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर जो हमने चॉप करके रखे हुए थे। अब आपने टमाटर को अच्छे तरीके से पेस्ट कर लेना है, यानी कि बिल्कुल भून लेना है। यहाँ पर देखिए आप, हम इसे अच्छे से भून रहे हैं ताकि दोनों प्याज और टमाटर बिल्कुल मिक्स हो जाएं। यहाँ पर जो हमने अपने मसाले तैयार किए थे वो डालेंगे हम। ये हमारी maash ki karahi daal masala है। देखें आप, इन मसालों को डालकर भी आपने अच्छे से भून लेना है। ये देखें टमाटर बिल्कुल पेस्ट हो चुके हैं, बिल्कुल भुन चुके हैं यहाँ पर। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी दाल, यानी maash ki daal। ये हमारी एक पाव दाल है, maash की एक पाव दाल है हमारी, जिसे उड़द की दाल भी कहते हैं। यहाँ पर आप इसे खूब अच्छी तरह से भून लें। फिर आपने पानी का अंदाज़ा ऐसे रखना है कि जैसे हम चावल में डालते हैं पानी और हमारे चावल दम पर आ जाते हैं, बिल्कुल इसी तरह आपने इसमें इतना पानी डालना है कि दाल बिल्कुल अच्छे से गल जाए। यहाँ देखें हमारी दाल बिल्कुल गल चुकी है, चावल की तरह हो गई है ये। अब हम इसमें जो हमारी कसूरी मेथी थी वो ऐड करेंगे। यहाँ देखें मैंने वो डाल दी है। ये देखें आप, बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू आ रही है। ऊपर से ये हमने थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर दिया है। ये देखें आप, ज़बरदस्ती इसमें खुशबू आ रही है।
कसूरी मेथी तो वैसे ही खुशबू वाली होती है। यहाँ देखें हमारी दाल बिल्कुल गल चुकी है, जिससे चावल हमारे गल जाते हैं और ये हमारी दाल यहाँ तैयार हो चुकी है। ये है हमारी karahi daal masala यानी maash ki daal karahi। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और साथ साथ कमेंट्स भी करते रहा करें। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।